नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है कृषि की बात इंद्र के साथ में। और आज चर्चा का विषय होगा गन्ना। जी हाँ, हम आज बात करेंगे कि क्या आपकी चीनी की जो मिठास है उसके लिए भारत का किसान मर रहा है, और आखिरकार ये गन्ने की व्यवस्था है क्या, और ये गन्ने की economy में असली में फ़ायदा किसको हो रहा है। इन सारी बात को समझने के लिए हमारे साथ जुड़ेंगे IIM अहमदाबाद के प्रोफेसर Sukhpal Singh जी। लेकिन उसके पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि भारत सरकार ने कुछ ही समय पहले गन्ने के दाम के लिए एक घोषणा की। उन्होंने कहा कि हम गन्ने का दाम पाँच रुपये से बढ़ाएंगे, पर प्रति क्विंटल बढ़ाएंगे, और इस इस दाम को एफआरपी कहा जाता है। अब इससे क्या हुआ कि देश में पीयूष गोयल जी आए सबसे पहले और उन्होंने कहा कि कि पूरे दुनिया में और पूरे देश में सबसे ज़्यादा एफआरपी देने वाली बीजेपी सरकार है। इससे जो है लगभग पाँच करोड़ किसानों का फ़ायदा होगा, और उसी के साथ साथ जो भारत के किसान हैं उनकी जो है हालत बेहतर होगी, और जो गन्ना किसान है उनकी हालत और भी ज़्यादा बेहतर होगी। और साथ ही साथ गन्ने के किसान के लिए जो स्टेटमेंट आया भारत सरकार की ओर से, उसने कहा कि ये एक ऐसा फसल है जिसमें किसानों को 50% मुनाफा मिला है, क्योंकि गन्ने की असली जो उत्पादक लागत लगती है वो एक सौ पचपन रुपये है। अब इन सारी बातों को समझ हमने थोड़ी देर समझा और उसके बाद किसानों से बात की, और साथ ही साथ हमने जो है प्रोफेसर साहब से भी बात की, तो कुछ बड़े विशेष सवाल सामने आए कि गन्ने का किसान आज की तारीख में लगभग नब्बे हज़ार करोड़ रुपए जो है वो बकाया है किसानों के ऊपर। इसका मतलब है कि जो मिले जो मिले हैं उनको किसानों को अभी तक इतना सारा पैसा देना है। आपने भी कई बार न्यूज़ में देखा होगा, इंटरनेट पे पढ़ा होगा कि किस प्रकार से चाहे वो मुजफ्फरनगर का किसान हो या तमिलनाडु का, कर्नाटक का या फिर पंजाब का, उनकी बस सबका एक ही शिकवा है कि हमें डेढ़ साल से पैसा नहीं मिला, हमें दो साल से पैसा नहीं मिला। तो क्या गन्ने का किसान सच में समृद्ध है, और क्या ये फ-, और क्या ये दाम असली में किसान को मिल पाएगा? देखिए, बाजार में जब हम लोग कुछ काम करते हैं, चाहे मैं एक टॉफ़ी खरीदूं या चॉकलेट, या मैं उसी के साथ-साथ अपनी कोई चीज़ बेचूं, वस्तु बेचूं, मुझे उसका दाम तुरंत मिलता है या मुझे उसके लिए दाम तुरंत देना पड़ता है। लेकिन गन्ने का किसान भारत में एक ऐसी परिस्थिति में फंसा हुआ है जहां पे वो मेहनत तो करता है आज, लेकिन उसको जो उसका फल है वो पता नहीं कब मिलता। कभी-कभी साल, डेढ़ साल, कितना भी समय लग सकता है। और फिर सरकार आके कहती है कि किसकी गन्ने का किसान समृद्ध है। जी, गन्ने का किसान समृद्ध है, मैं मानता हूं बीजेपी की और सरकार की बात, लेकिन गन्ने की सरकार, गन्ने का जो किसान है वो समृद्ध आज नहीं बल्कि बहुत पहले था, जब गन्ने की खेती समृद्धि से जोड़ी जाती थी। आज की तारीख में गन्ने की जो खेती है वो ऋण, बकाया पैसा और जो है सामाजिक समस्याओं से उलझी हुई है।
इसमें कई सारे जो एलिगेशंस हैं या कई सारी जो बातें किसान भी कहते हैं कि इसमें मिल वाले पैसा कमा रहे हैं, कई लोग कहते हैं इसमें कॉर्पोरेटों की गड़बड़ी है और मिल वाले कहते हैं नहीं नहीं इसमें किसानों की गड़बड़ी है। लेकिन अंत में जो गाँव की अर्थव्यवस्था है और और साथ ही साथ जो गन्ना गन्ना उगाने वाली जगहें हैं वहाँ पे जो है किसानों का और साथ ही साथ अर्थव्यवस्था का बेड़ा गर्क होता जा रहा है। हमने महाराष्ट्र का जो किस्सा है वो भी सुना था कि किस प्रकार से लातूर में पानी की ट्रेनें पहुंची और ये तक कहा गया कि कि जो महाराष्ट्र में पानी की कमी हुई उसमें गन्ने का बहुत बड़ा योगदान था, क्योंकि वहाँ उस इलाके में पानी की बहुत ज़्यादा कमी है और गन्ने की फसल को बहुत ही बहुत ज़्यादा पानी चाहिए, उसको मतलब धान से भी ज़्यादा पानी चाहिए। तो ये कुछ समस्याएँ हैं। और फिर अंतर्राष्ट्रीय तौर पे भी एक बहुत बड़ी खबर सामने आके आ रही है कि विश्व भर में लोग ये कह रहे हैं कि भारत दोषी है विश्व के गन्ने के दामों को गिराने के लिए। जी हाँ दोस्तों, अभी मैं आपको हाल ही की बात बता रहा हूँ कि पूरे दुनिया में लोगों ने उंगलियां उठाई भारत के ऊपर और कहा कि 11 महीने से तो गन्ने का दाम जो है वो नीचे गिरता ही जा रहा था। अब भारत ने जो आके एक्सपोर्ट सब्सिडी दे दी जिसके कारण गन्ने का दाम और ज़्यादा गिर चुका है। अब लोग और अर्थशास्त्री इस बात को अभी भी अध्ययन करते हैं कि क्या ये जो नीति है भारत सरकार की, चाहे शॉर्ट टर्म में अच्छी हो, लेकिन क्या लॉन्ग टर्म में भारत के किसानों के लिए और भारत के जो गन्ना की जो अर्थव्यवस्था है उसके लिए ठीक होगी? जी, इन सारी बातों को समझने के लिए सबसे पहले तो हम बात करना चाहते हैं कुछ किसानों से। तो हमारे पहले किसान होंगे उत्तर प्रदेश से, जो बताएंगे कि क्या एक सौ पचपन रुपये गन्ने की लागत असली में है। सबसे पहला सवाल कि उत्तर प्रदेश में गन्ने के दाम बढ़ाए गए हैं, आपको इसके बारे में क्या लगता है? क्या ये एक राजनीतिक दांव पेच है या असली में किसानों के हित के लिए कुछ काम किया जा रहा है?
नहीं, जितने बढ़ाओ तो किसान को तो मिलेगा। राजनीतिक वाले राजनीतिक लाभ के लिए बढ़ाते हैं, किसान को तो जो बढ़ाओ मिलेगा। कम बढ़ा, जो इनके घोषणा पत्र में था उस हिसाब से कम बढ़ा। जब ये विपक्ष में होते थे तो साढ़े चार सौ रुपये की बात करते थे, और अगर बढ़ाना था तो पहले साल अगर बढ़ जाता तो जो चार सीजन गए हैं उसमें उसका लाभ मिल जाता। लास्ट ईयर बढ़ाया तो उससे नुकसान हो जाएगा।
आपने घोषणा पत्र की बात की, तो जब किसानों ने या गन्ने के किसानों ने बीजेपी के लिए वोट किया तो वो किस दाम के लिए उम्मीद कर रहे थे?
हाँ, साढ़े चार सौ रुपये का, फिर साढ़े चार सौ रुपया हुए।
जी, दूसरा सवाल ये सामने आता है कि चाहे आपने घोषणा जितने भी रुपए की की, जब तक आपने किसान का पुराना बकाया नहीं दिया तो इस घोषणा का किसानों पे क्या फर्क पड़ेगा?
हाँ, पुराना तो प्रक्रिया चली रही है कि पिछले साल का रुक जाता है। घोषणा पत्र में कहते हैं कि चौदह दिन में हम देंगे और वो देते नहीं।
और वोट एक नेचुरल प्रक्रिया है, वो पाँच साल में आती है, तो लोग किसी न किसी को फिर वो देता है। जो जितने लुभावने मीठी बात कर लगा उतने हिसाब से आदमी उसको वोट दे देता है।
क्या इस कदम से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गन्ने के किसानों पे कुछ प्रभाव पड़ेगा?
अब ये कह रहे कि ये न तो पश्चिम उत्तर प्रदेश का आंदोलन है, ये तो पूरे देश का इशू है, और ना इसका लाभ और हानि खाली पश्चिम को होगा, लाभ और हानि इसका गोरखपुर में भी होगा और देवरिया में भी होगा। तो ये कहना कि पश्चिम उत्तर प्रदेश के लिए कुछ करा है, ये तो एक दो तीन शब्द हर प्रेस और चैनल वाले कर रहे हैं इसको, पश्चिम उत्तर प्रदेश और किसी एक कम्युनिटी का नाम लेते हैं, तो ये तो सरकार का लिखत पढ़त वाला एजेंडा है।
जी।
हाँ,
अगर असली में आपको लगता है गन्ने के किसानों के लिए कुछ बढ़िया करना हो उत्तर प्रदेश में, तो सरकार को क्या रुख अपनाना चाहिए?
गन्ने का डिजिटल India कैंपेन को हमको भी जोड़ दे। प्रधानमंत्री ने जो अमेरिका में कहा और यहाँ पे जो शुरू से ही कह रहे हैं कि डिजिटल India कैंपेन चल रही है देश में, तो हमारे फसलों के रेट को भी उसी से जोड़ लें। वो गन्ना किसान हो, वो आलू का हो, वो धान का हो, वो गेहूं का, सब कुछ से जोड़ दो डिजिटल से।
जी। इसमें एक और मुद्दा सामने निकल के आता है कि मिल वाले तो अपना पैसा कमा लेते हैं, हर साल अपने मुनाफे उनके बढ़ते जाते हैं, लेकिन किसान को उसका कुछ कुछ हिस्सा नहीं मिलता है।
हाँ हाँ, बढ़ते जा।
तो क्या इसमें कोई ज़रूरत है मिल वालों को भी के ऊपर भी नए कानून लाने की या उनसे रिकवरी करवाने की पैसे की?
बिल्कुल ये सरकार की जिम्मेदारी है, जो व्यापार कर रहा है उस तरह के कानून बनाए कि हमारा भी भुगतान डिजिटल से हो जाए। जब मोबाइल में पैसे डालते हैं तो तुरंत दो सेकंड में उसका लाभ और हानि पता चल जाता है। हम तेल लेते हैं तो वो भी तुरंत हमारे कार्ड से कट जाता है। तो ऐसे ही गन्ने का और फसलों का भी हमको किसानों को भी जोड़ दिया जाए डिजिटल से।
जी। आखिरी सवाल की क्या योगी सरकार की जो कृषि नीतियाँ हैं इनसे किसान और आप संतुष्ट हैं कि आपको लगता है कि और काम किया जा सकता था इन चार सालों में?
हम्म। बहुत किया जा सकता था, संतुष्टि किसान को नहीं है।
कुछ अगर इस पर थोड़ा सा बोलें कि क्या वो मुद्दे होंगे जो आपको लगता है किसान को?
रेट, बिजली का रेट महंगा है, पूरे देश में सबसे महंगी बिजली उत्तर प्रदेश में है। एमएसपी पे खरीद नहीं होती, व्यापारी बीस हजार क्विंटल भी खरीद कर बेचता है, किसान पचास क्विंटल में भी लाइन में लगा रहता है उसका नहीं बिकता। वो मंडी हमको भी बता दो, एमएसपी पे व्यापारी की खरीद होती है, किसान की नहीं होती। ये एक बड़ा सवाल है।
जी।
फसलों के जो वेजिटेबल्स की फसलें हैं, वो दूध का किसान हो, इन सबको भी एमएसपी मिलना चाहिए, इनकी भी एक पॉलिसी बननी चाहिए।
जी। अंतिम सवाल कि क्या आपको लगता है उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से और दांव पेच लाए जाएँगे वोट, किसानों के वोट पकड़ने के लिए?
गुंडागर्दी का दांव पेच है इनके पास में, वही चलेगा जो जिला पंचायत में चला है वो चलेगा। पर्चे कैंसिल होंगे, प्रस्तावों को घर से नहीं निकलने दिया जाएगा। सरकारी गुंडागर्दी देश और दुनिया में देखनी है तो कोरिया के बाद में वो उत्तर प्रदेश में आप देख सकते हो।
देश के किसानों के लिए कोई आखिरी संदेश आपका या गन्ने के?
ये आंदोलन चला हुआ है, इस आंदोलन में सब लोग सहयोग दें। ये पूरे देश के किसानों का आंदोलन है, इसमें सब लोग साथ दें। ये वैचारिक क्रांति है और वैचारिक क्रांति जब आती है दुनिया में वो परिवर्तन करती है, इसमें सब लोग साथ दें, नहीं तो पूरा देश बिकेगा।
स्वागत है आपका युद्धवीर जी, The Wire की कृषि की बात इंद्र के साथ में। सबसे पहला सवाल कि क्या आपको लगता है कि गन्ने की खेती की लागत एक सौ पचपन रुपये है?
देखिए, यही विडम्बना है इस देश की कि जिस तरह का मर्जी में आए ये जो ब्यूरोक्रेसी और पॉलिटिशियन उस तरह का असेसमेंट करके और लोगों को परोस देते हैं। कौन सा इनका फार्मूला है, कौन सा इनका मैकेनिज्म है, इनकी यूनिवर्सिटीज़ की रिसर्च देखिए। इनकी यूनिवर्सिटी मानती है कि तीन सौ पचपन रुपये खर्चा आता, तो एक सौ पचपन का आंकड़ा कहाँ से उठा लाए ये? मतलब झूठ बोलने के मास्टर हैं, गुमराह करने के मास्टर हैं। आम आदमी में एक संदेश देते हैं कि ये तो किसान जो है वो कुछ भी लागत नहीं आती है, बहुत कम लागत में ये पैदा करता और रेट बढ़ाने की बात करता रहता। इस तरह का एक मिथक देश में बनाने का प्रयास है ये। बाकी वास्तविकता तो यूनिवर्सिटी के अपने आंकड़े हैं।
जी जी, उत्तर प्रदेश में अभी अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने गन्ने के दाम में बढ़ोतरी की और उसका ऐलान किया। क्या आपको लगता है ये एक राजनीतिक मुद्दा है और दांव पेच है या फिर असली में किसान हित के लिए कुछ कार्य हुआ है?
यानी आज सबको ये उम्मीद थी कि शायद जैसे पाँच साल पहले जब ये चुनाव में थे, पिछले चुनाव में, तो चार सौ रुपये गन्ने के भाव की ये बात करते थे और चुनाव के आते आते इनके मैनिफेस्टो में चार सौ से तीन सौ सत्तर रुपये प्रति क्विंटल का मैनिफेस्टो में वायदा करके ये लोग चुनाव लड़े थे। और आज पांचवा साल चल रहा, पाँच साल होने को है, फरवरी में हो जाएँगे, पच्चीस रुपये ये भाव बढ़ा रहे हैं। तो ऐसा ये ऐसा तो है नहीं कि इनकी याददाश्त चली गई, ये पागल हो गए। जब ये स्वयं 400 की बात करते थे, 370 का वायदा करके घोषणा पत्र में डाल के चले थे, और आज ये पच्चीस रुपये बढ़ा के संदेशा साढ़े तीन सौ रुपये का भाव करके क्या क्या समझ रहे हैं किसान को? यानी कि इन्होंने ये मान लिया है कि इसके साथ कुछ भी कर दो, ये प्रतिकार नहीं करेगा, ये तुम्हारा विरोध नहीं करेगा। चुनाव के साल में इस तरह का व्यवहार करना तो मुझे ऐसा लगता है इन लोगों ने किसान को बेवकूफ़ मान लिया पूरे तौर पर।
अब किसान को जवाब देना आने वाले समय में कि वो वास्तविकता में बेवकूफ़ है या इन्होंने मान रखा उसे।
जी। अगर सरकार के दांव पेच की बात की जाए तो एक मुद्दा ये भी आता है कि पुराना बकाया तो आपने अभी तक दिया नहीं, नए क्या वादे कर रहे हो? तो जो पुराना बकाया बचा है किसानों का, उत्तर उत्तर प्रदेश की अगर विशेष रूप में बात की जाए तो इससे गाँव की सामाजिक अर्थव्यवस्था किस प्रकार से प्रभावित है?
देखिए, फ़सल पे किसान निर्भर करता। जो जिस फ़सल का किसान है, उसका परिवार, उसकी रोजी रोटी, उसका मतलब उसके तमाम खर्चे उस पर निर्भर करते हैं, उस फ़सल की आमदन पे। और अगर उसकी आमदन उसको ठीक से नहीं होती है, और आमदन की बात तो छोड़ दो, यहाँ तो दूसरी बात हो रखी है। अभी दिसंबर की पेमेंट हुई है कुछ मिलों की। दिसंबर में जो गन्ना डाला था, उसकी पेमेंट अब तक हुई है। पिछला दिसंबर के बाद तो आज दसवां महीना शुरू हो जाएगा कल से। दस महीने से किसान इंतज़ार कर रहा है, वो कोई पूंजीपति थोड़ी है, हैंड टू माउथ है वो तो। उसको तो तुरंत कहीं ना कहीं से वो कर्जा उठाता है, ब्याज भरता है। सुप्रीम कोर्ट का 2014 में एक फैसला आया था कि 15 दिन में पेमेंट नहीं होगी तो 15 परसेंट ब्याज देंगे। आज तक एक किसान को एक पैसा ब्याज नहीं मिला, क्योंकि उसमें एक प्रोविज़न डाल दिया राज्य सरकार ने, कमिश्नर को पावर दे दी, वो ब्याज माफ़ कर सकता। हर मिल वाला जाता, अपील करता ब्याज माफ़ी के लिए, ब्याज माफ़ हो जाता। किसान से पूछ के कमिश्नर के बाप का राज है, कमिश्नर के बाप के पैसे हैं, क्या अधिकार है उसको माफ़ करने का? जिसके पैसे हैं, सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, उससे पूछा कभी कमिश्नर ने कि आपका ब्याज माफ़ कर रहा हूँ, आप मैं एक दफ़े हो, दो दफ़े हो, जिस दिन से ये आया फैसला सुप्रीम कोर्ट का, एक किसान को मिला नहीं है, वो एक प्रैक्टिस बन गई है। हर मिल मालिक कमिश्नर को एप्लीकेशन डालता, वो उसको राइट ऑफ़ कर देता। तो मजाक है ये किसान के साथ, और मजाक इसलिए है, उन्होंने किसान को ये मान लिया कि संगठित नहीं है, ये आवाज़ उठाना नहीं जानता, ये धर्म और जाति में बटा हुआ है, इसके कोई एक जिस दिन ये मुट्ठी बना के खड़ा हो जाएगा उस दिन ये सारी समस्याओं का निराकरण होगा ना, तो ये एक्सप्लोइटेशन है।
आखिरी सवाल कि क्या उत्तर प्रदेश का किसान मुट्ठी के रूप में सामने आएगा?
निश्चित तौर पे, निश्चित तौर पे चौधरी टिकैत एक बात कहते थे, तंग आए जंग आए, जो तंग हो जाता वो जंग करता। और किसान आज बहुत तंग हो गया, अब बर्दाश्त करने की स्थिति उसकी है नहीं, और उसको ये भी पता चल गया कि ये हमको जाति धर्म और संप्रदाय में लड़ा के भिड़ा के हमारी वोटों की ठगी करते हैं, और फिर हर वर्ग का, हर जाति का, हर धर्म का किसान का शोषण होता। तो आहिस्ता आहिस्ता समझने लगा किसान इनकी इन पॉलिसी को, और उसका नतीजा है कि ये जो आंदोलन अभी चल रहा इसमें तमाम जाति धर्म के लोग मतलब उससे ऊपर उठ के किसान बन के, मजदूर बन के सामने आ रहे हैं। तो ये बदलाव का जो है एक साइन है कि देश में समाज सोच के साथ परिवर्तन की तरफ बढ़ रहा है।
धन्यवाद दोस्तों। और अब समय आ चुका है हमारे मुख्य अतिथि से मिलने का, प्रोफेसर Sukhpal Singh जी, जो एक अर्थशास्त्री ही नहीं बल्कि किसान के बेटे भी हैं, जिनका रिश्ता सिर्फ किताबी तौर से कृषि से नहीं है बल्कि वो उन खेतों से, खेतों में बड़े हुए हैं, खेतों में वो जन्मे हैं। तो Sukhpal Singh जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप वायर के स्टूडियो में आए। और इससे पहले कि मैं अर्थशास्त्रिक बातों में आगे बढ़ूं, मैं जानना चाहता हूं कि आपका गन्ने से क्या रिश्ता है।
धन्यवाद इंदर, बहुत अच्छा लग रहा है जहाँ आके। मैं आपको ये बता दूं कि मैं गन्ने के बारे में सिर्फ रिसर्च ही नहीं करता हूँ, मैं किसान का बेटा होने के नाते गांव में पला बड़ा हुआ हूँ और खेती में भी थोड़ी बहुत शमूलियत की है फैमिली फार्म में, और गन्ने को पैदा होते देखा है, गन्ने का गुड़ बनते देखा है और गुड़ खाया है, और अभी भी गुड़ मेरा फेवरेट आफ्टर फूड डेलिकेसी है।
तो ये बस आपका किताबों का रिश्ता नहीं, ये एक असली जीवन का रिश्ता है, यादों का रिश्ता है। और जी, तो अब आते हैं मुख्य मुद्दे पे, और मुद्दा ये है कि भारत सरकार ने अभी-अभी थोड़े समय पहले एक घोषणा दी कि भारत में जो है एफआरपी का जो दाम है वो बढ़ाया जाएगा और इससे ज़्यादा बढ़ा हुआ दाम भारत में कभी और नहीं था, ऐसा पीयूष गोयल जी ने कहा। अब इस एफआरपी का सबसे पहले मतलब क्या है, ये आप दर्शकों के लिए बताएं।
इसको समझ ले कि हमें थोड़ा सा पिछोकड़ में जाना पड़ेगा कि जब शुगर इंडस्ट्री का डी कंट्रोल, पार्शियल डी कंट्रोल नहीं हुआ था 2012 के पहले, तब स्टैट्यूटरी मिनिमम price एक एसएमपी हुआ करती थी कि लीगल तौर पे हर मिल को उसको देना होता था किसान को, लेकिन अभी वो नहीं रही और उसका रिकवरी से एक लिंक होता था कि गन्ने की जो रिकवरी होती है इन टर्म्स ऑफ शुगर, उसके हिसाब से वो बनता था कहाँ ज़्यादा मिलेगा, फिर किस मिल में किस में कम मिलेगा, क्योंकि अलग अलग राज्यों में गन्ने की रिकवरी रेट अलग अलग है, अलग अलग मिलों में भी अलग अलग होती थी। अब हम आ गए हैं एफआरपी और एसएपी पे, जिसको फेयर एंड रेमुनरेटेड price कहते हैं, जो सेंट्रल government का है, और स्टेट लेवल पे हर स्टेट government अपना स्टेट एडवाइज price निर्धारित करने के आज़ाद है, लेकिन वो मैंडेटरी नहीं है। तो ये देखना है कि जो एफआरपी है और एसएपी है, इसका लागत से क्या लेना देना है। अगर अगर आप नीति आयोग की पिछले साल की एक रिपोर्ट देखिए जिसमें पूरा शुगर इंडस्ट्री और sugarcane फार्मिंग सेक्टर को एनालाइज किया गया है पॉलिसी पक्ष से, उसमें आपको पता चलेगा कि जो कॉस्ट उसमें मानी जाती है इसको निर्धारित करने के लिए, वो सिर्फ पेड आउट कॉस्ट, जिसको A two plus F L कहते हैं, उसी को लिया जाता है। उसको देखते हुए अगर आप रिपोर्ट को पढ़ोगे तो उसमें लिखा गया है कि किसान को 60 से 70 परसेंट मार्जिन उस कॉस्ट के ऊपर, उसका लागत के ऊपर मिलता है। लेकिन बात सिर्फ पेड आउट कॉस्ट की नहीं है। जो गन्ना एक एक साल की फसल है, उसके लिए किसान एक लाख की ज़मीन भी उसमें लगाता है और भी चीज़ें होती हैं लोकल अपने परिवार से जो उसको अपने घर से लगाता है, उसकी अगर लागत लगा के हम सी टू लें, फिर देखना होगा कितना मार्जिन बचता है। क्योंकि आर्गूमेंट ये भी होता है कि गन्ना सबसे ज़्यादा किसान को पैसा देने वाली फसल है।
जी, तो यहाँ पे मैं आपकी बात को एक बार रोकूँगा और सीधी भाषा में अगर उसको कहा जाए तो एफआरपी जो है एक प्रकार से न्यूनतम समर्थन मूल्य है किसा-, गन्ने के किसानों के लिए।
बिल्कुल।
क्या ये कहना ठीक होगा?
बिल्कुल।
और जो गलतियां और मिलता भी है जी, लेकिन दूसरा जो सवाल बढ़ के आता है, जो आपने बहुत सही कहा कि बाकी अनाज के जो किसान हैं वो भी ये कहते हैं कि कई बार एमएसपी जो होता है या न्यूनतम समर्थन मूल्य होता है, ये काफ़ी सारी चीज़ों को अपने कैलकुलेशन में नहीं रख पाता है, या जब वो सोचते हैं कि भाई इतना दाम इसका, इतना दाम इसका, और उसके बाद निर्धारित करते हैं एमएसपी, तो कई चीज़ें उस पक्ष से बाहर रह जाती हैं।
और मिलता भी है। हाँ।
और आपने अभी भी ये मुझे बताया कि एफआरपी में भी ऐसी कुछ चीज़ें हैं। अब आपने जो दूसरी बात आगे उठाई,
क्योंकि एफआरपी को रिकमेंड कौन करता है?
जी।
आ, खेती लागत और आ, कीमत कमीशन, जो बाकी फसलों की भी करता है, तो वही लागत का जो फार्मूला है वही लागू होता है इस पर भी।
जी, जी, जी। तो खबर में, खबरों में ये भी था कि अभी अभी पंजाब ने, अमरिंदर सिंह जी अब तो नहीं रहे, लेकिन वहाँ पे उन्होंने जाते जाते किसानों के लिए आ, रेट बढ़ाए। साथ साथ सुनने में था कि हरियाणा के भी रेट बढ़े हैं, और अब सारी नज़रें उत्तर प्रदेश पे हैं कि कित की इलेक्शन के आड़ में उत्तर प्रदेश सरकार फसलों का दाम कितना बढ़ाएगी या गन्ने की फसल के दाम कितना बढ़ाएगी। उनके मैनिफेस्टो में तो चार सौ रुपये तक लिखा था, लेकिन आपको क्या लगता है कि ये एफआरपी और ये जो स्टेट जो निर्धारित करती हैं, जो प्रांत निर्धारित करते हैं इन दामों को, इनसे क्या फ़र्क पड़ रहा है और इससे किसानों की हालत पे क्या फ़ायदा या नुकसान होगा?
मुझे लगता है कि जब किसी फसल के दाम की हम बात करते हैं, उसमें सबसे पहले ये देखना ज़रूरी है कि किसान की लागत क्या है, असल लागत क्या है, उसका एक अंदाज या असेसमेंट होनी चाहिए। दूसरा, क्या उस लागत को जो मिलें हैं खरीदने वाली और आगे जिनको शुगर बना के बेचना है, वो क्या उसको अफोर्ड कर सकती हैं कि नहीं, क्योंकि पूरी वैल्यू चेन है इसकी एक। ये नहीं कि आपने किसान से गन्ना खरीदा उसके बाद उसको कहीं फेंक दिया, उसको आगे ले जाके मिल को भी सर्वाइव करना है। मार्केट में अगर शुगर की डिमांड नहीं है, जैसे आजकल हमारा जो चल रहा है, आ, हमारे पास सप्लाई ज़्यादा डिमांड कम है, और सरकार एक्सपोर्ट सब्सिडी दे के चार रुपये किलो की शुगर को एक्सपोर्ट करने की कोशिश कर रही है। और आपको पता है कि अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में भी इसका ज़्यादा अभी वैल्यू नहीं रहा है, सरप्लस हो गया है। बहुत से कंपीटिंग कंट्रीज हैं जो हमारे से अच्छा कर रहे हैं, जैसे ब्राज़ील हुआ, थाईलैंड हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ, तो उनका शुगर सेक्टर है जो हमारे से ज़्यादा कम्पिटिटिव है, ज़्यादा प्रोडक्टिविटी उनकी है, लोअर कॉस्ट है, तो वो अच्छे तरीके से बाज़ार में बेच पाते हैं अपनी लागत को कंट्रोल करके और अपनी एफिशिएंसी से उसको प्रोसेस करके। तो अगर हम गन्ने की कीमत बढ़ाते हैं, हमें ध्यान में रखना होगा कि सिर्फ कीमत बढ़ाने से नहीं, उस कीमत की क्या मिलें अदाकारी कर पाएंगी कि नहीं। जैसे कि आपने सुना होगा इक्यानवे हज़ार करोड़ का sugarcane का अरियर किसानों का पड़ा हुआ है अलग अलग राज्यों में मिलों के पास। तो जब पैसा मिल ही नहीं रहा, उसकी कीमत अनाउंस करने का, जब उस कीमत पे खरीदने का, जब तीन, दो, चार, तीन साल के बाद पैसा देने का किसान को मतलब नहीं रह जाता।
जी, तो इसी से देखिए सवाल बढ़ के आता है और आपने बड़ा अच्छा मुद्दा उठाया कि अंतर्राष्ट्रीय तौर पे पूरी दुनिया इस समय, और ये अखबारों में भी था कि पूरी दुनिया भारत के ऊपर उंगलियाँ उठा रही है और कह रही है कि अगर जो मंदी आई है इसके दामों में, ये भारत की वजह से आई है। और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि पिछले 11 महीने में ऐसी खबरें आई थी जून में, और अभी सितंबर की भी एक न्यूज़ रिपोर्ट थी जो ये कह रही थी कि जो sugarcane के प्राइसेस हैं या जो आपके शुगर के price हैं या दाम मिल रहे हैं, वो दुनिया में वो मार्केट कम हो रहा है, क्योंकि ब्राज़ील में कुछ ऐसी परिस्थितियाँ आ गई, वहाँ पे पानी नहीं गिरा, जिसके कारण प्रोडक्शन बहुत कम हुआ और भारत इसको जो है इस इस दाम को और गिरा रहा है सब्सिडी देके। तो क्या जब हम अंतर्राष्ट्रीय शुगर economy को समझें या उसकी व्यवस्था को समझें, तो क्या भारत अपने किसानों के हित में काम कर रहा है या अपने हित के विपरीत काम कर रहा है सब्सिडी देके और इस तरह का ऋण किसानों के ऊपर अभी तक रख के?
इस इसका जवाब इस पर डिपेंड करेगा कि आप उसको दीर्घ काल के लिए देखना चाहते हैं या शॉर्ट टर्म के लिए देखना चाहते हैं। अभी के लिए आप इसको किसान की सपोर्ट मान सकते हैं, लेकिन इस तरह की फसल को हम अगर सरवाइव करवाने के लिए किसान के लेवल पे उसको ऐसे करते रहेंगे, एक्सपोर्ट सब्सिडी दे के या हाई आर एफ आर पी या सैप दे के, इससे जो बाकी नुकसान, मैं कहता हूँ जब India शुगर एक्सपोर्ट करता है, शुगर एक्सपोर्ट नहीं करता, पानी एक्सपोर्ट करता है। आपको शायद पता होगा कि एक किलो शुगर पैदा करने के लिए 1500 से 2000 लीटर पानी लगता है। और आप देखिए कहाँ कहाँ शुगर हो रही है। महाराष्ट्र सिर्फ अठारह प्रतिशत एरिया वहाँ इरीगेटेड है, बाकी रेन फेड है। महाराष्ट्र एक बड़ा स्टेट है जो sugarcane पैदा करता है और शुगर बना के देता है। तो ऐसे बाकी जैसे कर्नाटका है वो भी ड्राई लैंड स्टेट है, तमिलनाडु भी ड्राई लैंड स्टेट है काफ़ी हद तक। तो हम ऐसी जगह sugarcane कर पैदा कर रहे हैं या करवा रहे हैं, उसके शुगर बना रहे हैं, यहाँ इसकी जो एनवायरमेंटल कॉस्ट आप कहते हो, वातावरण की कॉस्ट है, जो हमारे पानी का संसाधन है उसकी जो बर्बादी हो रही है, वो भी सोचने वाली बात है। इसलिए आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि नीति आयोग की इस रिपोर्ट में, पिछले साल की रिपोर्ट जो आई है, उसमें क्लियरली कहा गया है कि सरकार सिर्फ पचासी प्रतिशत तक ही किसी किसान का गन्ना खरीदे, पचासी जो एरिया उसने लगाया है, अगला अपने सौ एकड़ लगाया, सिर्फ पचासी एकड़ का किसान का सरकार खरीदे, बाकी पंद्रह एकड़ के लिए उसको छः हज़ार रुपया प्रति हेक्टर मुआवजा दे के कहे कि दूसरी फसल लगाओ, गन्ना मत लगाओ।
जी।
ये ये भी उसमें कहा गया है।
जी, तो क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन के लिए अच्छा तरीका है।
बिल्कुल।
लेकिन अब आपने बहुत ज़रूरी बात कही और साथ साथ मेरे हिसाब से किशोर तिवारी जी थे जिन्होंने गन्ने को कहा कि महाराष्ट्र के लिए किलर क्रॉप है या एक ऐसा क्रॉप जिसकी वजह से किसानों की हत्या हो रही है, जिसकी वजह से लातूर जैसी चीज़ें सामने देश को देखने को मिल रही है। लेकिन एक और ऐसा पहलू है जो मुझे लगता है कि जो गाँव की जो सिस्टम को या उसकी व्यवस्था को बिल्कुल ख़त्म कर रहा है, और मैं बात कर रहा हूँ ऋण की। जब आप कहते हैं कि किसानों के ऊपर नब्बे हज़ार करोड़ का ऋण है, तो उससे गाँव की जो अर्थव्यवस्था है वो किस प्रकार से प्रभावित होती है?
नहीं नहीं, ऋण नहीं है, मैं कह रहा हूँ अरियर है, बकाया है, जो जो शुगर मिलों को किसान को गन्ने की अदायगी करनी थी, किसान का पैसा है वो वो सही टाइम पे अदायगी नहीं हुई है।
अरियर है जो बकाया है। जी। जी। जी।
ऋण की एक दूसरी अलग अलग बात है, लेकिन मैं ये बात कर रहा कि अगर आप एफ आर पी दे रहे हो, कोई कीमत मिनिमम सपोर्ट price किसान को दे रहे हो गन्ने की डिलीवरी के बाद, अगर उसको टाइम पे उसका भुगतान नहीं किया जाता, साल के बाद, दो साल के बाद, तीन साल के बाद भुगतान किया जाता, उसका मतलब नहीं रह जाता कि तब तक किसान को कर्जे पे जीना पड़ता है, चाहे उसका जो माल पैदा किया उसका उसको भुगतान नहीं हुआ, ये सही बात नहीं है।
जी, मेरा मेरा शायद से मेरा जो तात्पर्य था वो यही कहने का था कि जो उसने पैसा लिया है केमिकल के लिए, जो उसने पैसा लिया है हार्वेस्टर के लिए, पानी के लिए, सारी चीज़ों के लिए, जब आप भुगतान नहीं करेंगे तो उसके ऊपर तो ऋण के रूप में ही चढ़ेगा।
हाँ बिल्कुल।
तो शायद से इस प्रकार से मैं कहना चाह रहा था।
हाँ बिल्कुल।
जी, लेकिन किस इसका क्या फ़र्क, इसका क्या प्रभाव पड़ेगा आपके इस गाँव समाजों के ऊपर? आप तो कई सालों से पंजाब भी देख रहे हैं, वेस्टर्न UP देख रहे हैं, आपने बाकी जगहों भी देखी कि इन एरियाज़ में किसानों के ऊपर और उनके परिवारों की जो सोशल मोबिलिटी या इकोनॉमिक मोबिलिटी की बात होती है वो किस प्रकार से रुकती है?
हाँ बिल्कुल, क्योंकि कोई किसी भी अगर गांव की फैमिली और खास के किसानी फैमिली के ऊपर ऐसा कुछ ऋण का बोझ रहता है तो बिल्कुल उससे समस्या आती है। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि गन्ने के जो किसान हैं आम तौर पे उतने छोटे नहीं हैं। मेजॉरिटी जो गन्ने के किसान हैं वो मध्यम दर्जे या बड़े किसान हैं, जो हम कहते हैं कि छोटा और सीमांत किसान जो दो हेक्टेयर से कम वाला, वो जितने ज़्यादा नहीं है, वो तीस चालीस प्रतिशत। बाकी लोग हैं जो उतने नहीं है, ज़्यादा मैं कहता हूँ कि समर्थ हैं थोड़े, वो वो ले सकते हैं इस तरह का बोझ। हालांकि मैं ये नहीं कहता हूँ वो लेना चाहिए, लेकिन ये है इसमें कि किसी भी किसान के ऊपर जब उसके फसल की अदायगी नहीं होती उसका बोझ पड़ता है, क्योंकि किसान हमेशा कर्जा लेकर के अपना चाहे इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज बैंकों से, कोऑपरेटिव सोसाइटी से, चाहे बनिया से, शाहूकार से लेके फसल करता है। तो फसल, गन्ने की फसल खास करके और भी ज़रूरी है, क्योंकि एक साल की फसल है, तीन छः महीने की फसल नहीं है बाकी फसलों की तरह। तो इसमें और भी बोझ पड़ता है क्योंकि इसके एक साल का फसल कर्जा उसको लेके फसल करनी पड़ती है। लेकिन गन्ने में आपको ये बता दूं कि पैसा है, ज़्यादा पैसा दूसरी फसलों के मुकाबले।
जी, लेकिन जब पैसा मिलता ही नहीं उन लोगों को तो वो पैसा किस काम का पैसा?
हाँ बिल्कुल।
<laughs> जी, कि तो इसी के साथ मैं सवाल पूछना चाहूँगा कि क्या इस सरकार का जो निर्णय था पानी को रख के दिमाग में, सारे प्राकृतिक कारणों को रख के दिमाग में, ऋण को रख के दिमाग में और साथ ही साथ जो बकाया रह जाता है किसानों का उसको दिमाग में रखते हुए, साथ साथ ओवर प्रोडक्शन की आपने बात की, इन सारे फैक्टर्स को जब हम एक साथ में देखें तो क्या एफआरपी बढ़ाना भारत सरकार का एक अच्छा कदम है?
आपको शायद पता होगा इतना ज़्यादा इजाफा नहीं किया रेफरेंस, पाँच या दस रुपये किया है ना, तो कोई बड़ी वो चीज़ नहीं है, इन्फ्लेशन को भी कवर नहीं करता शायद इतना, तो मुश्किल से। बात जो बड़ी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि इससे सिर्फ कीमत से इस चीज़ का समाधान नहीं हो सकता जो गन्ने की हमारी समस्या है। इसमें हमें मल्टीपल स्टेप्स लेके ज़्यादा से ज़्यादा मतलब अलग तरीके के मैकेनिज्म लेके उसको ठीक करना पड़ेगा। जैसे डाइवर्सिफाई करना, गन्ने से बाहर निकालना किसानों को, गन्ने की रिकवरी रेट को बढ़ाना किसान के लेवल पे, उसके बाद मिल की एफिशिएंसी जो है। मैं आपको बता दूं कि UP में गन्ने की रिकवरी रेट महाराष्ट्र से लोअर है, लेकिन UP की मिलों की एफिशिएंसी महाराष्ट्र की मिलों से ज़्यादा है। तो ऐसे विरोधाभास हैं इसमें। कोई पूरे सेक्टर को अगर देखना है तो, तो उसको तोड़ तोड़ के आपको देखना पड़ेगा वैल्यू चेन को। किसान के लेवल पे एक समस्या है, मिलों के लेवल पे दूसरी है, मार्केट के लेवल तीसरी है। तो और ऐसे नीति आयोग की रिपोर्ट ने ये रिकमेंड किया है कि डाइवर्सिफिकेशन के इंसेंटिव दो। उन्होंने ये भी कहा price स्टेबलाइजेशन फंड बनाओ एक, और ये भी कहा कि गुड़ की मैन्युफैक्चरिंग बनाने के लिए गन्ने से उसको भी उत्साहित किया जाए। और जैसे ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और थाईलैंड में रेवेन्यू शेयरिंग फार्मूला है किसानों की कीमत निर्धारित मिलों के साथ, कहीं सेवेंटी थर्टी है, कहीं सिक्सटी सेवेंटी थर्टी थ्री है, कहीं सिक्सटी फोर्टी है, तो उसको लेके उसमें प्रॉफिट शेयरिंग मिलों को किसानों, गन्ने किसानों के साथ करनी चाहिए, जिससे सरकार भी इस पर थोड़ा निकल सकती है और एक सही तरीके की कीमत भी जो मार्केट बेस्ड हो किसान के लिए निर्धारित हो सकती है। कहीं किसान को ज़्यादा प्रॉब्लम आती है मार्केट ट्रेंड की वजह से, तो price स्टेबलाइजेशन फंड, जो कीमत को स्टेबल करने का फंड जो प्रपोज किया गया है, वो भी इसमें लाया जा सकता है।
जी, डब्ल्यूटीओ के ऊपर से क्या प्रेशर आ रहा है India के ऊपर? जब हम डब्ल्यूटीओ और गन्ने की खेती के बारे में बात करें तो आपके हिसाब से किस प्रकार के प्रेशर्स हैं भारत के ऊपर, और क्या डब्ल्यूटीओ में रहते रहते हम अपने गन्ने के किसानों को बचा पाएंगे?
देखिए, ये बड़ा पुराना मुद्दा है जो विश्व व्यापार संस्था का कि सब्सिडी ख़त्म की जाए, जो ट्रेड डिस्टॉर्टिंग माना जाता है, व्यापार में उसकी दखलंदाजी होती है, व्यापार सही नहीं रहता, डिमांड सप्लाई का बैलेंस बिगड़ जाता है। आ, शुगर में ऐसा कि अभी सरकार चार रुपये किलो की सब्सिडी दे रही है, और आ, ये इसलिए ज़रूरी है कि जो एक्सपोर्ट सब्सिडी है बिल्कुल रेड लिस्ट में आती है कि वो डेवलप्ड कंट्रीज़ कह रहे हैं कि एज पर दी एग्रीमेंट आपको इसको ख़त्म करना ही करना है। ये प्रोडक्शन सपोर्ट से भी ज़्यादा खतरनाक मानी जाती है, क्योंकि सीधा डायरेक्ट इंटरफेरेंस होता है इसका तो मार्केट के अंदर, तो ये ज़्यादा देर टिकने वाला भी नहीं है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि उस मार्केट के ऊपर जहाँ आप सब्सिडी दे के कुछ मैनेज करने की कोशिश करें, ज़्यादा देर चलने वाला नहीं है, क्योंकि फूड सिक्योरिटी उसमें भी नहीं आएगा कि फूड स्टॉक होल्डिंग आप फूड सिक्योरिटी के लिए कर रहे हैं, शुगर तो उसमें इतना क्रिटिकल कंपोनेंट नहीं है, तो इसलिए उस, वो प्रेशर ज़रूर है और हमें उसको समझना होगा अगर हम मार्केट बेस शुगर economy खड़ी करना चाहते हैं जो कॉम्पिटिटिव हो globally as well as domestically.
हम्म। जी। लेकिन अगर एक अर्थशास्त्रिक रूप में क्या आपको लगता है कि भारत जितना गन्ना उगा रहा है क्या उसको उतना गन्ना उगाना चाहिए? और क्या नीति नीति आयोग की जो बातें कही आपने वो सारी बातें क्या आपको सही लगती हैं?
नहीं, इसमें ऐसा अगर पिछले पंद्रह बीस साल का ट्रेंड देखें आप शुगर सेक्टर का, इसमें साइक्लिकल पैटर्न है एक, कहीं हमारे सरप्लस हो जाता है, कहीं बीच में शॉर्टेज आ जाती है, हर दो तीन साल के बाद शॉर्टेज होती है जहाँ हमें इंपोर्ट भी करना पड़ता है। लेकिन अभी ओवरऑल ऐसा लगता है कि जिस तरह का हमारा सिस्टम बन गया है, जिस तरह की ओवर ग्लोबल मार्केट है, जो इंडियन मार्केट है, कि हमें इसको या तो स्टेबलाइज करना पड़ेगा या इसमें से बाहर निकलना पड़ेगा, इसको रिड्यूस करके किसानों को बाकी फसलों की तरफ जाने की, सिर्फ किसान की आमदनी की तरफ से नहीं मैं कह रहा हूँ, गन्ने के वजह से जो पानी की बर्बादी होती है उसको भी रोकने के लिए, और जो हमारा sugarcane मिल्स की जो एफिशिएंसी है उसको इम्प्रूव करने के लिए ज़रूरी है कि इसको थोड़ा डी एम्फेसाइज किया जाए कि उतना गन्ना ना लगाया जाए जिसकी हम खपत नहीं कर सकते। मैं एक खास एग्जांपल देके इसको ख़त्म करना चाहूँगा। अगर किसान का आपको लार्जर लॉन्ग टर्म भलाई का देखना है तो मिलों को ज़रूरी है किसानों को अपने बिजनेस में इन्वॉल्व कर किया जाए। जैसे कर्नाटका में एक ऐसी कंपनी है, शुगर मिल है, जिसके आ, मालिक ने 9000 किसानों को कंपनी में शेयर होल्डर बनाया है। उनका सिर्फ गन्ना ही नहीं खरीदा जाता जो उसके लिए पैदा करते हैं, लेकिन जो कंपनी को मुनाफा होता है उसकी भी उसको डिविडेंड किसानों को मिलता है। तो ऐसे मॉडल हमें ईजाद करने पड़ेंगे जहां किसान वैल्यू चेन का पार्टनर बन के मुनाफा कमा सके और फ़ायदा उठा सके, ना सिर्फ सप्लायर बन के रह जाए।
दोस्तों, अगर आपको बात, आपको हमारी गन्ने की बात थोड़ी समझ में आई और इस पे कुछ आप भी टिप्पणी करना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब पे कमेंट ज़रूर करें और साथ ही साथ वायर के ट्विटर हैंडल पे कृषि की बात हैशटैग के साथ अपनी बात लिखें। धन्यवाद।
To receive instant updates on all videos from The Wire, click the subscribe button and hit the bell icon. Pay to support independent journalism. Click the link in the description and choose the amount you want to pay.